Hello everyone, welcome back to Saksham family. और आज का जो वीडियो रहेगा हमारा, हम saksham practice set यहाँ पे जो बेसिक होता है उसके कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चंस को हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन था वो था आपके पास कि भैया इसमें आपको बताना था कि सही सुमेलित कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो रैम होती है ये आपके पास एक द्वितीयक मेमोरी नहीं होती है, आपके पास जो रैम होती है वो आपके पास प्राइमरी मेमोरी होती है। थोड़ा सा इस चीज़ को तो आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात यहाँ पे देखिएगा, भारत में पहला निर्मित पहला कंप्यूटर ये सिद्धार्थ था, ठीक है, ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी आपके पास अगर कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए ये सुपर कंप्यूटर, तो ये परम 8000, तो ये थोड़ी सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा पता होना चाहिए। 1991 सी डेक पुणे ने बेसिकली इसको यहाँ पे बनाया था। बाकी यहाँ पे जब भी हम बात करते हैं मेमोरी के बारे में, तो मेमोरी दो टाइप की होती है। आपने देखा होगा, एक प्राइमरी मेमोरी जिसे हम प्राथमिक मेमोरी कहते हैं, एक होता है आपके पास सेकेंडरी मेमोरी जिसे द्वितीयक मेमोरी कहा जाता है। प्राइमरी मेमोरी के अंदर दो चीज़ें आती हैं आपके पास, रैम और रोम। इन चीज़ों को आपको थोड़ा ध्यान रखना है। रैम जिसे मैं वॉलेटाइल मेमोरी कहता हूँ और रोम जो मेरे पास होती है नॉन वॉलेटाइल होता है, ठीक है। या जो सेकेंडरी मेमोरी होती है, यहाँ पे सेकेंडरी मेमोरी के जो एग्जांपल्स आते हैं, वहाँ पे आपके पास हार्ड डिस्क हो गया, आपके पास यहाँ पे पेन ड्राइव्स हो गया, यहाँ पे आपके पास मेमोरी कार्ड्स जो होते हैं वो सभी आपके पास सेकेंडरी मेमोरी के आपके पास यहाँ पे एग्जांपल्स हो जाते हैं। तो अभी के लिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, रैम जो है आपके पास एक प्राइमरी मेमोरी है, ना कि द्वितीयक मेमोरी। ट्रांजिस्टर तकनीकी किस पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग की गई थी? ट्रांजिस्टर। तो हमारे जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि यार कंप्यूटर जो है डे बाई डे जो है बढ़ता चला गया, या मैं कह सकता हूँ कि टेक्नोलॉजी में चेंजेस आते चले गए। सबसे प्राथमिक जो पीढ़ी के कंप्यूटर थे हम उसमें वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ करते थे। वैक्यूम ट्यूब्स बड़े बड़े ऐसे कुछ ट्यूब्स के फॉर्म में होते थे, इस टाइप से ऐसे काफ़ी बड़े बड़े होते थे, और इनका जो साइज़ होता था, यानी कंप्यूटर का जो साइज़ होता था वो आपके एक मैं कह सकता हूँ कि जो रूम्स होते हैं उसके जितना साइज़ हुआ करता था। इसी टाइप से जब हम द्वितीय पीढ़ी की बात करते हैं तो हमने यहाँ पे यूज़ किया था ट्रांजिस्टर को। तो अभी के लिए इसका जो एग्जाम्पल आएगा वो आएगा यहाँ पे ट्रांजिस्टर द्वितीय पीढ़ी में। तीसरी पीढ़ी में हमने आईसी को यूज़ किया था, आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना। और चौथी पीढ़ी के बारे में बात करेंगे तो VLSI या very large scale circuit integration, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब जो ये आईसीज है ना, इसको थोड़ा सा हमारा लार्जर रूप हम इसे कह सकते हैं, हमने यहाँ पे यूज़ किया था। अक्सर एग्जाम में दो चीज़ें पूछी जाती हैं, एक पहला पूछ, दूसरा पूछा जाता है और एक तीसरा पूछा जाता है। तो आपके पास जो दूसरा है वो आपके पास हो गया ट्रांजिस्टर, ठीक है, और आपके पास सेकंड थर्ड पूछा जाए तो आपके पास कौन सा हो गया यहाँ पे, आपके पास हो गया आईसी चिप या इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी जिसे हम कहा जाता है, जिसे जैक किल्बी ने बनाया था। भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी, भारत की जो सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है वो है टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, शायद आपने इसका नाम सुना होगा। दूसरे नंबर पे ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ये दूसरे नंबर पे आती है इन्फोसिस। विप्रो ये आपके तीसरे नंबर पे आएगी और चौथे नंबर पे आपके पास आती है एचसीएल। तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये सारी की सारी कंपनी आपकी आईटी कंपनीज हैं। वह सॉफ्टवेयर जो आपके वेब पेज को दिखाता है उसे क्या बोला जाता है? देखिए वेब पेज को दिखाने के लिए, ठीक है, वेब पेज से, वेब से मतलब आप समझ सकते हैं एक इंटरनेट या नेटवर्क का एक जाल। तो यहाँ पे जो वेब पेज दिखाता है उसको बोला जाता है वो आपके पास वेब ब्राउजर। बुक, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। बुक मार्क्स बेसिकली अगर आपको कोई चीज़ ऐसी नज़र आती है जो सेव करने लायक होती है या फिर इंपॉर्टेंट है जहाँ पे आप बाद में भी जा सकते हैं, तो ये होता है बुक मार्क। और हिस्ट्री आप सभी लोग जानते होंगे, जो आपने चीज़ें पहले ढूंढी हैं वो ढूंढी हुई चीज़ों जहाँ पे आपकी सेव रहती हैं वहाँ पे आपको हिस्ट्री उसमें मिल जाती है। बाकी यहाँ पे अगर हम वेबसाइट की बात करें तो वेबसाइट आपके पास जो कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस होते हैं, ठीक है, वेब पेज का जो कलेक्शन होता है, वेब पेज का अगर आपके पास कलेक्शन की बात करें तो ये पूरा आपके पास एक वेबसाइट बना देते हैं। तो इन चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना है। पोस्ट के बारे में बात करेंगे तो पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पहले भी ये इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। Post power on self test, इसका मतलब ये होता है जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हो ना तो उसके बाद कंप्यूटर थोड़ा सा समय लेता है कंप्लीट, जब तक आपके पास मेन विंडो नहीं खुल जाती यहाँ पे, ठीक है, जो स्टार्ट वगैरह होता है जो ये नहीं खुल जाता है। तो ऑन से लेकर और कंप्यूटर के विंडो खुलने तक की जो प्रोसेस होती है, इस बीच में कंप्यूटर को चेक किया जाता है कि कंप्यूटर की जो रैम है, कंप्यूटर का विंडो है, ठीक है, कंप्यूटर की रोम वगैरह, ये क्या प्रॉपर तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और इसी को बेसिकली बोला जाता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। तो इसलिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाता है। निम्न में से कौन सा एक अन्य से भिन्न है? आप जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारे पास चार फिगर हैं, आपको थोड़ा सा देखना है और समझना है। अगर मैं इन फिगर्स की बात करूँ तो आपको ये चीज़ नज़र आ रही होगी। अगर मैं डी फिगर की बात करूँ, ये सभी कुछ ना कुछ स्ट्रेट लाइन से बने हुए हैं, ये कुछ ऐसी लाइन से बने हुए हैं, ठीक है, ये कुछ एक स्ट्रेट लाइन से मैं कह सकता हूँ या लाइन से ये बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक सर्कल है। आप एक तो इस तरीके से भी इसे सोच सकते हैं, इसका जो आउटर साइड है वो एक सर्कल से बना हुआ है, बाकी का लाइन से बना हुआ है, इसलिए ये औरों से ये यहाँ पे थोड़ा सा भिन्न लग रहा है। इसके अलावा आप इसमें कुछ और चीज़ें भी देख सकते हैं। और चीज़ें क्या देख सकते हैं, जैसे आपके पास स्क्वायर है, एक स्क्वायर, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, और एक बाहर वाला टोटल पाँच। देखिए यहाँ पे फाइव फिगर है, इस वाले में भी फाइव फिगर है, इस वाले में ट्रायंगल के केस में देखो एक दो तीन चार और एक पार बाहर वाला, इसमें भी आपके पास फाइव फिगर्स है। इस वाले केस में अगर आप ध्यान देंगे वन टू थ्री फोर, आप इसमें मान सकते हैं कि मान लो थोड़ी देर के लिए इसमें चार ही फिगर है, ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा डिफरेंट आपको नजर आ रहा है, तो इसलिए अभी डी जो है इसका यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आंसर हो जाता है। दी गई आकृति में जल प्रतिबिंब कौन सी आकृति है, आपको ये बताना है। जल आकृति के लिए आपको सिंपली क्या करना है, हमेशा जो टॉप की चीज़ होती है ना, ये टॉप की चीज़ आपकी चली जाती है बॉटम में, ठीक है, बस इस चीज़ को ध्यान रखना है। और जब हम मिरर इमेज की बात करते हैं तो उसका में जो लाइट लेफ्ट होता है वो राइट में कन्वर्ट हो जाता है और राइट का लेफ्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अब जैसे इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान देंगे, जैसे ये वाला है, देखिए ये डार्क आपको नजर आ रहा है ना, क्योंकि मैंने कहा है कि भैया टॉप का आपका बॉटम चला जाएगा तो मतलब ये वाला जो है आपका नीचे आ जाएगा कुछ यहाँ पे, और आप देख पा रहे हो कि जो ये वाला मेरे पास ऑप्शन है, एक यही है जहाँ पे ये नीचे आ चुका है। फिर आप इसको भी ध्यान दीजिए, ये ऊपर है तो ये ऐसे नीचे आ जाएगा, किस केस में, जल प्रतिबिंब में, तो आपको ये ऐसा कुछ नजर आ रहा है। ये देखिए नीचे है तो ये ऐसे ऊपर आ जाएगा, आप देख पा रहे हैं इस वाले फिगर में, इसलिए जो यहाँ पे बी वाला आंसर है वो आपके पास सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 93 की बात करते हैं। 93 कह रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा, तो यहाँ पे आपको ढूंढना है बेसिकली, ठीक है। तो आपको इसमें फिगर्स में रिलेशनशिप ढूंढनी पड़ेगी कि कैसे जो है रिलेशन बन रहा है। अगर आप चीज़ ध्यान देंगे कि यार आपके पास थ्री है, थ्री के बाद फाइव, एट, थर्टीन, ट्वेंटी टू, यानी कहीं ना कहीं ये नंबर इंक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है, ठीक है। इंक्रीजिंग ऑर्डर में जाने का मतलब ये है कि अगर नंबर बड़ा होता चला जा रहा है तो आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं मल्टीप्लिकेशन से कोई चीज़ ढूंढनी पड़ेगी। अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे, देखिए जैसे थ्री से अगर आप फाइव पे आ रहे हैं तो थ्री मल्टीप्लाई अगर आप टू करते हैं तो आप मिलेगा सिक्स, और मल्टीप्लाई वन करेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे फाइव। सेम आप यहाँ पे आ जाइए, आप यहाँ पे फाइव मल्टीप्लाई आप कर लीजिए फाइव टू जा टेन और माइनस टू कर लीजिए, आपको यहाँ पे क्या मिलने वाला है, फाइव टू जा टेन आपको मिलेगा यहाँ पे एट, ठीक, ये बात भी क्लियर हुई होगी। सेम इसी टाइप से आप एट से थ्री में आ जाइए, एट मल्टीप्लाई आप कर रहे हो टू और माइनस आप कर लीजिए आप थ्री, तो आपको कितना मिलने वाला है, फिर थर्टीन मिलने वाला है। यानी ध्यान दीजिएगा हर किसी को दो से मल्टीप्लाई करना है, पहले एक को माइनस किया, फिर टू को माइनस किया, फिर थ्री को माइनस किया। सेम ऐसे ही जब थर्टीन से इसमें आ जाओगे तो सेम यही करना है आपको, थर्टीन मल्टीप्लाई टू अगर आप कर रहे हो और माइनस फोर करोगे तो ट्वेंटी टू मिलेगा। इसका मतलब जब आप यहाँ से यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे सेम ये करना पड़ेगा, ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई टू और माइनस अब करना पड़ेगा फाइव। पहले वन को माइनस किया, फिर टू को, फिर थ्री को, फिर फोर को, फिर माइनस करोगे फाइव को। तो यहाँ पे आपको मिल, क्या मिलने वाला है, फोर्टी फोर माइनस फाइव, और फोर्टी फोर माइनस फाइव अगर आप करते हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पे थर्टी नाइन। तो इसका मतलब यहाँ पे बी इसका आंसर हो जाता है। ठीक है, तो हो सकता है कि बहुतों के लॉजिक समझ में ना आया हो, तो जब आप प्रैक्टिस करते रहते हैं बहुत सारे क्वेश्चन लगाओगे तो डेफिनेटली आपके दिमाग में चीज़ें आना स्टार्ट हो जाएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन जैसे जैसे बोला गया वैसे करते रहेंगे। ठीक है, प्रीति का जो अरुण है एक नामक पुत्र है, यानी मैं कुछ इसको ऐसे बना दूं यार, एक प्रीति है, कोई ऐसे प्रीति, ठीक, प्रीति एक फीमेल है तो मैं इसको कुछ ऐसे बना दूं। इसका एक पुत्र है अरुण, तो अरुण को हम कुछ ऐसे बना देंगे, ये मैंने कुछ अरुण को बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नागेंद्र जो है प्रीति का भाई है, नागेंद्र प्रीति का भाई है, इसका मतलब यहाँ पे इक्वल का साइन लगा दो और यहाँ पे बना दो नागेंद्र। ठीक है, कुछ इस टाइप से नागेंद्र जो है आपके पास प्रीति का भाई हो चुका है, ये कुछ ऐसे आएगा। नीता की भी रीमा नामक पुत्री है। अब देखिए नीता का कहाँ पर रिलेशन है मुझे नहीं पता, लेकिन ये बोल रहा है नीता नागेंद्र की बहन है, इसका मतलब नागेंद्र की बहन है तो मतलब इक्वल का साइन कौन है, नीता है, तो नीता को कुछ ऐसा बना सकते हैं हम और इसको कुछ हम ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, इसकी एक पुत्री है जो है आपके पास रीमा, तो हम रीमा को कुछ ऐसा बना देंगे इस टाइप से। अब आपको क्या बताना है, अरुण और रीमा के साथ क्या संबंध है, तो इस अरुण और रीमा का क्या संबंध है आप देख सकते हैं। जैसे यार प्रीति का भाई नागेंद्र है, नागेंद्र के भाई नीता है, यानी ये सभी आपस में भाई बहन है, तो अरुण की ये नीता क्या हो गई, मौसी हो गई, सिंपल सी बात है। तो मौसी की लड़की क्या होगी आपके पास इस टाइप से, यानी बहन हो सकी तो हो जाएगी, और इन दोनों के बीच में एक मौसेरे भाई का एक रिलेशन आ जाएगा। 95, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं नंबर काफ़ी बड़े हैं। अगर आप यहाँ से चलेंगे सिंपल सी बात है यार, 16 मल्टीप्लाई अगर आप 2 करते हो माइनस फोर करोगे तो 28 मिलेगा। सेम एज 28 मल्टीप्लाई 2 करोगे माइनस फोर करोगे 52 मिलेगा। यहाँ पे भी सेम आपको यही करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई 2 करना पड़ेगा और माइनस फोर करना पड़ेगा। अब आप इसे कर लीजिए, 52 मल्टीप्लाई 4 आप कर सकते हैं, यहाँ पे 8 आएगा और यहाँ पे 208 आ जाएगा। टू टू जा फोर, टू से मल्टीप्लाई करना है इसे, फोर और वन जीरो फोर, ठीक है। तो one zero four minus four अगर आप करेंगे तो आपको कितना मिलने वाला, हंड्रेड मिलने वाला। इसका मतलब यहाँ पे सी इसका आंसर बन जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 96 ए बी सी डी का ओ पी क्यू के साथ रिलेशन आपको बताना है। आप इसको कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे ए बी सी और डी और नीचे आपको मिलेगा ओ पी, क्यू और आर। आप एक चीज़ ध्यान दे पा रहे होंगे कि जब आप ए से ओ की तरफ जाओगे ना तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस फोर्टीन आगे जाना पड़ेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बी से पी पे जाओगे तो प्लस फोर्टीन करना पड़ेगा, सी से क्यू पे जाओगे तो प्लस फोर्टीन करना पड़ेगा, यानी सी के बाद प्लस फोर्टीन अल्फ़ाबेट आपको और ऐड करने पड़ेंगे कुछ इस टाइप से। इसको आप देख लेना, आपको मिल जाएगा इस टाइप से। इसको काउंटिंग कर लीजिएगा, ए बी सी डी इस टाइप से, और यहाँ पे जेड, ठीक, यहाँ पे वन टू थ्री फोर ऐसे कर लेना। ए से फोर्टीन नंबर आके चले जाना, आपको ओ मिल जाएगा। सेम एज हमें इसमें भी कुछ ऐसे ही करना पड़ेगा। किसमें, हमारे पास जो डब्ल्यू एक्स वाई और जेड, ठीक है, कुछ यहाँ पे कुछ ऐसे आने वाला है, ये, ये डब्ल्यू आएगा, यहाँ पे एक्स आएगा, ये वाई आएगा, ये जेड आएगा। यानी यहाँ पे मैं कह सकता हूँ पच्चीस, चौबीस और तेईस, कुछ इस टाइप से। डब्ल्यू से फोर्टीन आगे जाना पड़ेगा, यानी एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, यहाँ से फिर चार पाँच छः, इस टाइप से आप इसको काउंट कर लीजिएगा। तो इस टाइप से जब आप आगे जाओगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलने वाला है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा एल के, ठीक। इसमें 14 आगे चले जाओगे तो एल मिलेगा, यहाँ पे भी 14 आगे जाओगे तो एम मिलेगा, और यहाँ से आगे जाओगे तो एन मिलेगा, ठीक है। मतलब जैसे जेड है ना, जेड से आगे की तरफ 14 काउंट कर लो, एक दो तीन चार, ऐसे D E F G H I J K L, L में आपको यहाँ पे 14 मिल जाएगा, नहीं एल पे नहीं मिलेगा, यहाँ आएगा ना एन, तो यहाँ पे जो एन आएगा यहाँ पे ये 14 मिलेगा। बहुत आसान है, कुछ भी टफ नहीं है इसमें। तो के एल एम एन यहाँ पे आपके पास ये आंसर बन जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 97, एक व्यक्ति पार्सल में कुछ डिब्बे पैक करता है, है ना, यदि वह तीन चार और पाँच तथा छः डिब्बे एक पार्सल में पैक करता है तो एक डिब्बा बच जाता है, ठीक है, एक डिब्बा यहाँ पे बच जाएगा अगर वो पैक करेगा। यदि वो एक पार्सल में सात डिब्बे पैक करता है तो कोई डिब्बा शेष नहीं बचता है। इसका मतलब आपको ये समझ में आना चाहिए कि भैया मेरे पास एक कोई भी शेष यानी रिमाइंडर जो है मेरे पास क्या है, जीरो, मतलब रिमाइंडर कुछ भी नहीं बच रहा है जब हम क्या कर रहे हैं, जब हम सात डिब्बों को पैक कर रहे हैं। इसका मतलब आपको ये समझ में आना चाहिए कि भाई जो ये डिब्बे हैं ना, जैसे एक सौ छह डब्बे हैं ना, एक सौ छह डब्बे, तो ये सात से कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए। क्या ये सात से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा है। आप देख पा रहे हैं ये सात से कंप्लीट डिवाइड नहीं होगा। क्या ये सात से कंप्लीट डिवाइड हो पा रहा है? जी हाँ, थ्री हंड्रेड वन जो है सेवन से कंप्लीट डिवाइड हो पा रहा है। ये बहुत ऐसे हिडन, आप इसे कह सकते हैं कि ऑप्शन से कैसे आपको सॉल्व करना है, तो ये चीज़ आप कर सकते हो। मैथ्स का क्वेश्चन है, लेकिन चलिए फिर भी नहीं आया जिसको, तो ऐसे समझ लीजिएगा। अगर थोड़ी और क्वेश्चन चेंज होता है तो फिर शायद हो सकता है कि आपको ऐसे जो हमारे ऑप्शन है उससे क्वेश्चन आंसर ना निकल पाए, लेकिन अभी के लिए आप इजीली ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि सात डिब्बे भैया पूरे पैक करने हैं, शेष कुछ भी नहीं बचेगा, तो सात से इनमें सभी को डिवाइड कर लो। जैसे यहाँ पे ये भी डिवाइड नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो इसमें केवल बी आपका डिवाइड हो रहा है, तो मतलब थ्री हंड्रेड वन जो है इसका आंसर आ जाता है। नाइन्टी एट, चार चटाइयाँ चार दिन में बुनता है कोई, और इसी दर से आठ व्यक्ति। देखिए ये क्या बोल रहा है कि चार क्या हैं, चार व्यक्ति हैं। ये जो चार व्यक्ति हैं, ये चार व्यक्ति क्या कर रहे हैं, चार चटाइयाँ चार व्यक्ति चार चटाइयाँ कितने दिन में बुन रहे हैं, चार दिन में बुन, बुन रहे हैं। तो हमें क्या बताना है कि जो आठ व्यक्ति हैं, देखिए ये दर वाले क्वेश्चंस होते हैं। अब यहाँ पे मुझे नहीं पता है कितनी चटाइयाँ बुनेंगे, लेकिन दिन कितने लगाने हैं, हमें आठ दिन लगाने हैं। देखिए जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन मिले ना, ये रेट वाले होते हैं, दर वाले होते हैं, इनके लिए एक फार्मूला जो मैं आपको बता दूं कि आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा, या मैन लिख लो यहाँ पे कितने मैन हैं, यहाँ पे टाइम लिख लो या डेज लिख लो, इसको कुछ ऐसे लिख लो एम डी या टी वन, कुछ भी तरीके से आप लिख सकते हो। मैं टी लिख दे रहा हूँ, ठीक है, या चाहो तो इसको ऐसे लिख लो एम, इसको ऐसे लिख लो M one D one upon N one, ठीक। ये क्या है, या और ये जो इक्वल आएगा ना, ये रेसी देखो ये प्रपोर्शन है इसके, ये किसके इक्वल आना चाहिए आठ, इसको हटा दो, इसको एम टू लिखो, एम टू डी टू, समझ में आ जाएगा, टेंशन ना लो, हो सकता है बहुतों को चीज़ समझ ना आ रही हो। देखिए ये एम वन क्या है, एम वन है चार व्यक्ति, मल्टीप्लाई कितना दिन ले लिया इसने, चार दिन ले लिया, ये इसके एक रेसिप्रोकल होगा, समझ में आई बात, क्योंकि भैया जब व्यक्ति बढ़ेंगे तो दिन भी तब आपके कम लगेंगे ना, तो एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ऐसे लिखा हुआ है। और डी मतलब चार ये हो जाएगा, और यहाँ पे जो एन होगा वो भी आपके पास कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। इतनी बात सभी को क्लियर हो जाएगी। ये किसके इक्वल आएगा, एम टू, कितने व्यक्ति हैं, आठ व्यक्ति हैं। यहाँ पे हमारे पास दिन कितने लग रहे हैं, आठ दिन लग रहे हैं, और निकालना क्या है मुझे, एन टू निकालना है, तो एन टू आप यहाँ से इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। अब मुझे एन टू की वैल्यू चाहिए, तो अब देखिए इसको यहाँ पे मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा टोटल कितना आने वाला है, ये आएगा फोर फोर जा सिक्सटीन बाई फोर इक्वल्स टू यहाँ पे एट एट जा sixty four upon N two. यहाँ पे एन टू की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आने वाली है, कुछ इस टाइप से sixty four multiply four upon sixteen, सोलह से ये कट गया यहाँ पे, और आपको कितना मिलेगा, फोर मल्टीप्लाई फोर सिक्सटीन आ जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से जो आ, ऐसे क्वेश्चन जो आते हैं उनको आप ऐसे फॉर्मूला डाल के आराम से इजीली कर सकते हैं। बाकी तो ठीक है, अगर आपको मैथ्स आती है तो वेल एंड डन है, नहीं है तो फिर आप इसको और मेथड से भी किया जा सकता है। एक सीधी रेखा में आठ आम के वृक्ष हैं, ठीक है, एक सीधी रेखा में आठ आम के वृक्ष हैं, तो आप इसको आठ आम बना लीजिए। एक आम लेट से ये है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ये आठ आम के वृक्ष हो गए, ठीक। प्रत्येक वृक्ष के बीच में दूसरे वृक्ष से तीन मीटर की दूरी, यानी मैं कह सकता हूँ ये तीन मीटर पे दूरी पर है, ये भी तीन मीटर की दूरी पे, ये भी यहाँ पे थ्री मीटर की दूरी पे, और सेम एज यहाँ पे ये सभी के सभी कितने मीटर की दूरी पे, तीन मीटर की, मतलब यहाँ पे थ्री मीटर है, ठीक है। अब आपको क्या बताना है, पहले और आठवें के बीच कितनी दूरी है। देखो ना, पहले से यहाँ से लेकर और इन दोनों के बीच में कितनी दूरी हो गई, अरे भाई इन सभी को ऐड कर दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन है, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, यानी इक्कीस मीटर जो है इनके बीच की दूरी होने वाली है। बहुत आसान था, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए था। आज का लास्ट क्वेश्चन सेवन ट्वेंटी। देखिए जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, इसका मतलब ये होता है कि ये जो है ना, ये इसके प्रपोर्शन होना चाहिए, यानी ये मान के चले जैसे सेवन ट्वेंटी अपॉन एट फोर्टी आप इसे कर लो ऐसे, ठीक है, ये इक्वल, ये रेसिप्रोकल, ये प्रपोर्शन मतलब इक्वल कर लो इसे सिक्सटी अपॉन यहाँ पे नीचे क्या आने वाला है। तो देखिए जो यहाँ पे होगा ना सेम वही चीज़ यहाँ पे आनी चाहिए। जैसे मैं यहाँ पे ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू करता हूँ और यहाँ पे बारह छः के बहत्तर, बारह सत्तर चौरासी, ट्वेल्व सेवन एटी फोर, तो मतलब यहाँ पे भी आपको क्या मिलना चाहिए, सिक्स और सेवन ही मिलना चाहिए। और सिक्स और सेवन कब मिलेगा, जब आप इसको टेन से डिवाइड करेंगे। देखो टेन मल्टीप्लाई सिक्स होगा तो तभी आपको 60 मिलेगा। और यहाँ पे भी इसका मतलब 10 से ही करना पड़ेगा, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे 70 मिलेगा, इसलिए यहाँ पे 70 इसका आंसर हो जाता है। प्रपोर्शन वाले क्वेश्चन होते हैं, कोई टफ क्वेश्चन नहीं है, और इसी टाइप से जो है आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम एक और नई वीडियो के साथ।